हाय, केम छो, मजा में छो। आपका अपना लाडला डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। और बुढ़ापे में ना सीधा बैठा नहीं जाता। टॉपिक क्या है रवा लोग इनको बताई रहन, हम टॉपिक क्या लेकर आई रहन। टॉपिक ये है शुगर के पेशेंट में vaccination. अभी क्या हुआ, अभी एक बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं दिल्ली में, बड़े बड़े डॉक्टर हैं, बड़े बड़े बहुत महान ज्ञानी डॉक्टर्स हैं, तो उन्होंने एक ऑब्जर्वेशन करी जी वैक्सीन लगाने से शुगर बढ़ जाती है, कुछ लोगों में शुगर वापस आ जाती है लाइफस्टाइल चेंज करके, कुछ लोगों में चलती रहती है, लेकिन vaccination के बाद ऐसा देखा है जी। अब, अब लोग और डरेंगे वैक्सीन के नाम पे, लेकिन मैं आपको डराऊँगा नहीं, क्योंकि मेरा काम है आपको सही जानकारी देना और पॉजिटिव वे में देना, जिससे कि आप डरे मत। मैं बताता हूँ आखिर, आखिर ये है क्या जो, और साथ में कुछ और सिम्टम भी देखे गए कि घबराहट हुई, बेचैनी हुई, धड़कन तेज हो गई, पल्स फास्ट हो गई, तो मतलब ये सारे सिम्टम एंग्जाइटी के थे, स्ट्रेस के थे, यानी कि वो स्ट्रेस हाइपरग्लाइसीमिया था, स्ट्रेस की वजह से शुगर का बढ़ जाना। वो चाहे vaccination से हो, चाहे आपको कोई टेंशन भरी न्यूज़ मिल जाए, चाहे आपकी लाइफ में वैसे टेंशन बढ़ जाए, या आप मान लो कई बार ऑपरेशन के बाद भी बढ़ जाती है, स्ट्रेस बॉडी में स्ट्रेस हार्मोन रिलीज होते हैं जब बॉडी के ऊपर बहुत ज़्यादा असर आता है, तो vaccination का एक डर है बॉडी में लोगों को। जो vaccination लगवाने जाते हैं तो मन में एक डर, एंग्जाइटी पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से मुझे लगता है ये शुगर बढ़ जाती है। लेकिन ये शुगर टेम्परेरी होती है, ठीक हो जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जिनको शुगर है वो क्या करें कि उनके साथ ऐसा ना हो, क्योंकि ये जब इन डॉक्टर ने ऑब्जर्व करा जी vaccination से शुगर हो रही है, तो मेरा बिल्कुल भी ये आधारहीन मैं मानता हूँ कि शुगर vaccination से नहीं हो रही है, वैक्सीन से जो आपको स्ट्रेस हो रहा है उसकी वजह से शुगर बढ़ रही है, तो हम उसको कंट्रोल कर लें तो ठीक हो जाएगा। कैसे? पहली चीज़ तो ये, शुगर के पेशेंट को अपनी शुगर पूरी कंट्रोल करके ही वैक्सीन लगवानी चाहिए। ये ना हो कि चार पाँच सौ आपकी शुगर चली और आप वैक्सीन लगवाने चले जाएं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अपनी जिनकी शुगर कंट्रोल चल रही है वो तीन चार दिन पहले से ही शुगर चेक करनी शुरू कर दें और पाँच सात दिन बाद तक चेक करते रहें, जिससे कोई फ्लक्चुएशन हो तो उनको पता चल जाए। तीसरी चीज़, अगर आपको एंग्जाइटी डिसऑर्डर है, आप बहुत जल्दी घबरा जाते हो या आपके मन में डर पैदा हुआ पड़ा है वैक्सीन को लेके, अपने डॉक्टर से बात करें, वो हो सकता है आपको कोई एंग्जाइटी की दवाई दे देगा। और मैं तो देता हूँ, मैं तो बोल देता हूँ भाई ये खा लो दो चार दिन, दो चार दिन पहले, दो चार दिन बाद तक खाते रहना, तुम्हारी शुगर भी कंट्रोल रहेगी, तुम्हारा दिमाग भी कंट्रोल रहेगा, और ना दूसरे को उंगली करोगे ना खुद कुछ होगा। तो ये वैक्सीन का डर, अ, है लोगों में, तो इससे डर और पैदा होगा कि वैक्सीन से शुगर बढ़ जाती है। ये जो मैंने न्यूज़पेपर में देखा तो मुझे लगा ये ठीक नहीं है कहीं से भी, अ, इस तरह के, अ, स्टेटमेंट या इस तरह की न्यूज़ ठीक नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वैक्सीन से लोग हेजिटेशन है थोड़ा सा, और ऊपर से अगर ऐसी बातें आएंगी कि वैक्सीन लगाने से शुगर हो जाती है, वैक्सीन लगाने से क्लोटिंग हो जाती है, वैक्सीन लगवाने से तलाक हो जाता है, मतलब वो तो आमिर खान का हुआ वैक्सीन लगाने से। अ, हाँ हो जाता है कुछ लोगों का वैक्सीन लगाने से तलाक। तो अब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि आपको कुछ नहीं करना है, अपनी शुगर तीन बार चेक करें, सुबह, दोपहर, रात, खाली पेट। और एंग्जाइटी की कोई दवाई खानी पड़े तो खा लें, अपने डॉक्टर से पूछ के अगर आपको बहुत डर लग रहा है या आप ऑलरेडी एंग्जाइटी डिसऑर्डर के शिकार हो, और सात, पाँच, सात दिन तक इसको देखते रहें। और <clears throat> अगर शुगर में फ्लक्चुएशन आती है तो अपने डॉक्टर को कांटेक्ट करें, लेकिन डरने की कोई बात नहीं है, स्ट्रेस हाइपरग्लाइसीमिया है, थोड़ा योगा मेडिटेशन करके जाएँ, ठीक है। तो अगर दो चार दिन एंग्जाइटी दवाई खानी पड़े आगे पीछे तो कोई घबराने वाली बात नहीं, खा लें, कुछ नहीं होगा, उससे vaccination पर कोई असर नहीं पड़ेगा। तो एक छोटा सा टॉपिक था और मैं हूँ छोटा सा डॉक्टर जो कॉमन सेंस का यूज़ करता हूँ, मेरे पास ज़्यादा सेंस है नहीं सिवाय कॉमन सेंस को छोड़ के। एक सिक्स सेंस भी है, पता नहीं वो कहाँ पे है, जिससे मुझे पहले ही पता चल जाता है कि आगे आने वाले टाइम में क्या होने वाला है। हालांकि मैं अपने बारे में कोई अनुमान नहीं लगा पाता हूँ कि मेरे साथ क्या होने वाला है, <laughs> मेरे साथ कभी भी कुछ भी हो जाता है। तो चलो, ये था छोटा सा टॉपिक, और छोटे छोटे टॉपिक लेकर आता रहूँगा इसी तरह से, और इसमें कोई एडिटिंग नहीं होगी, कुछ नहीं होगी। आप इसको शेयर करना चाहें, सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आप कर ही दोगे, अगर आप शेयर करना चाहें तो ऐसे के ऐसे ही उठा के कर दीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ से देखो पास आ, ऐसे पास आऊँगा और यहीं से बंद करूँगा, कोई एडिटिंग नहीं होगी यहाँ से, ये देखो। लेकिन मैं जब इसको बंद करने जाऊँगा तो आपको इसको सब्सक्राइब करना है और बेल आइकॉन को दबाना है, इतना कर देना। मैं कभी कभी क्या बोलता हूँ, हर रोज़ मैं बोलता नहीं हूँ। Thank you, bye. आपका मुन्ना, बाय, MBBS।